नमस्कार दोस्तों मोचिनेवी लाइफनाप का फिडिसे स्वागत है तो आज की वीडियो में पंपिंग के उपर बताऊंगा जो की ओल चोरी होती है फ़ल एक बंदे ने कॉमेंट किया थे कि भी आप पंपिंग के उपर वीडियो बनाओ कौन-कौन से वेसल पर ओल चोरी होत मोच पंपिंग में महीं सब लुक्णल से दैंट कर दो वीडियो यह हो जब जब ना तो जब पंपंपिंग होती है अगर जब पंपिंग होकी ना तो जटते भी आप लोग ब्राबर पैसा बढ़ता जिटने ऴीत टैल की चोरी होती तो company में वो पूरी रिपोर्ट नहीं भेजते बोलते हैं हमने इतना ही तेल खेटा है और जितने तेल जो चोरी करते हैं वो गैलन रहता है बड़ा बड़ा गैलन रहता है उसमें भरके वो लोग सेव कर लेते हैं तो जो एक्स्टा जो शिप आती है वहाँ पे वो लोग बेज पंपिंग के वेसल पर जाता यार बहुत रिस्की काम है अगर आपका बाइच चांस आपको अगर जाने का शौक है तो कई बंदे जाते हैं इंडिया में कई सीफेरर आप लोग देखो कि जो की पंपिंग वेसल पर काम कर रहें अभी और बहुत ज्यादा पैसे कमाते हैं श जुगाड हो चुका है जो भी बंदे जा चुका है उनको एक्सपीरेंस हो चुका हो कई बार आते जाते रहते तो नए बच्चे जाएंगे उनके लिए मुश्किल है कई बंदे डरते हैं अगर आप पकड़े गए एक बार तो उस कंट्री में आपको बैन हो जाएगा अगर पर आपको काफी दिक्कत हो जाएगी तो मेरे हिसाब जो भी बंदा पूछ राधा-पंपिंग लिए यार पंपिंग में पैसे बहुत है लेकिन रिस्क बहुत ज़्यादा अगर आप बिना रिस्क के जा सकते हो अगर आपको रिस्क लगता है किया मैं कर लूंगा तो थे सब्सक्राइब कर शक्राइब क्यों सबंड़का जाएगा अगर अपको अच्छा और आगर लगता है जाने का तो वेशल में काफी जादा एजन्ट मुंबई में मिलेंगा आपको ऐसे वेशल भीशते हो जो पंपिंग जहां पर होती और तेल का जादा उद्धर सब कंट्रीज में जाओके वहां बैशते हैं तो पैसा जाना करूंगा अगर आप दीरे दीरे शार्ट करोगा आगे बढ़ोग अगर आपको लगता है आप कर सकते तॉप करूँ तो ज्यादा बड़ी नहीं कर रहा है वीडियो यार जो भी बंदा पूछ रहा था बंबी के उपर मैंने बता दिया छोटा सा वीडियो सो आज के लिए बस इता ही है सो थैंक्यू फॉर्चिन दिसुटी थैंक्यू बाद